तसिदार उकर लेने आपाणी पद्दा जिधे प्रेंका गांधी वलो संबोधन कीता चारे कि भाईया हम आरक्षन लाएं और जब हमारी पहलवान बहनों के साथ दुष्कर्म होता है घलत काम होते हैं तो मोदी जी कहां छुप जाते हैं ओलिम्पिक की मेडल लाईं तो मोदी जी ने चाय पे बुलाया अपने घर बुलाया फोटो किचवा दी सारे टीवी ने दिखाया कि मोदी जी है तो मुमकिन है मोधी जी नहीं होते तो हमें मेडल ही नहीं मिलता और जब उसी महिला ने रो कर कहा कि मुझे पे अत्याचार हुआ है मोधी जी मेरी बात सुन लीजिए मुझे सबसे ज़्यादा दुख पता है किस बात का हुआ जब मैं उससे मिलने गई जब वो धरना लगा रही थी मैं उन लड़कियों से मिलने गई उसने मुझे कहा कि दीदी मैंने सोचा था मैंने देश को गर्वित किया है देश के लिए इतना बड़ा मेडल लाई हूँ मैंने सोचा था कि अगर मैं सड़क पे बैठ जाऊंगी मैं अंदोलन करूंगी तो मेरी तो सुनवाई होगी मुझे दुख इस बात का हुआ कि ये लड़की इसने एतनी महनत की होगी मैं जानती हूँ मेरी बेटी ने हर्याना के लिए बास्केट बॉल खेला था तो मैंने अपनी बेटी को एक गाउं में सोनीपत में किसी गाउं में एक स्कूल था उसमें कैम्प में भेजा था सरदी का समय था मेरी बेटी रोज शाम को मुझे फोन करती थी रोती थी कि बहुत मुश्किल है मम्मी बहुत मुश्किल है और मैं उसको बताती थी बेटा देखो गाउ की लड़किया कैसे मेहनत कर रही है और उसने भी मेहनत की प्रेणना ली गाउ की बच्चियों से क्योंकि गाउ की बच्चियों को हम देख देख के हमारी आँखों में आसू आते थे जब ये लोग नैशनल्स खेलने के लिए गए जब ये नैशनल्स खेलने के लिए गए तो सारी बच्चिया एकठी गई मेरी बेटी भी थी उसमें शामिल मैं भी गई थी और साथ में जो जितनी भी गाउं की बच्चियां थी जो सुबह तीन तीन चार चार बजे उठके मेहनत करती थी पसीना बहाती थी मुझे आज तक याद है उस टीम की जो कैप्टन थी एक छोटी सी लड़की थी इतनी सी 15 साल की लड़की शायद राधे का नाम था उसका उसको 103 बखार था उसको 103 बखार था लेकिन वो खेलती रही खेलती रही मैं मा हूँ मैं मा हूँ मैंने कहा कि उसको रुकवा लो अराम करा लो कोई बात नहीं वो बच्ची रुकी नहीं इतनी महनत करती हैं आपकी बेटियां और उलिम्पिक में जाने के लिए कितनी महनत की होगी इस लड़की ने हैं नौजवान इसकी उमीदें इसकी आशाएं क्या होंगी महत्त कांशाएं क्या होंगी और आज सरक पे बैठिये आप उनको घसीतवा रहे हो अपने पुलिस वालों से लाते खिलवा रहे हो और आपके पास दो बिनिट का समय नहीं है कि घर अब बुला लीजे ना अब रो र प्रधान मंतरी मोदी जी ये है उनकी हमदर्दी आपके लिए समझ लीजिए बहनों और भाईयों दस सालों में जो सचाई आप जी रहे हैं जिस तरह से आपको दिली के अंदर इन्होंने जाने नहीं दिया आपको बाहर रखा आप पे लाठियां बरसाई आपके आपके भूलिये मत भूलिये मत दस सालों से आप देख रहे हैं बड़ी बड़ी बातें बड़ी बातें मंच पे देश भक्ती की बातें मैं पूछना चाहती हूं कौन है वो देश भक्त जो इस देश को आत्मा को नहीं समझ पाया जो इस देश के किसान का अधर नहीं कर पाया कौन है वो देश भक्त नरिंदर मोदी जी हैं मुझे तो नहीं लगता जिसने इस देश के किसानों को देश द्रोही कहा इस देश के शहीदों को देश द्रोही कहा मुझे तो नहीं लगता याद करिए वो दिन याद करिए वो दिन जब आप पर लाठियां बरसाई अपनी सच्चाई को ठीक तरे से समझे आप जो टीवी पे देख रहे हैं कि देश की बड़ी तरक्की हो रही है ये तरक्की आपके जीवन में नहीं दिख रही है आज आप इतनी कठिनाईयों का सामना कर रहे हैं क्योंकि इस सरकार ने आपके लिए नीतियां नहीं बनाई इस सरकार ने सिर्फ अपने बड़े-बड़े खरपतियों के लिए अपनी नीतियां बनाई है यह सच्चाई है इस देश की आज सच्चाई है इस देश के किसान का खून पसीना जो इस धरती में रोज गिर रहा है लेकिन इसकी कोई सुनवाई नहीं है सचाई मजदूर की है जो भटक रहा है रोज रोज दिहाडी ढूनने के लिए दिहाडी मिलती नहीं है काम मिलता नहीं है सचाई है इस देश के नौजवान की जिसके लिए अगनी वीर जैसी योजना ले आए जिसको बेरोजगार रखने की साज़िश है क्योंकि अगर रोजगार मिल जाएगा अपने पैरों पे खड़ा हो जाएगा शिक्षित हो जाएगा तो फिर इनकी राजनीती को नकार देगा क्योंकि इनकी राजनीती सिर्फ और सिर्फ बहकाने वाली राजनीती है इनकी राजनीती सिर्फ और सिर्फ सत्ता लेने की